दोस्तो बिच्छू, दुनिया के सबसे खुखार जीवों में से एक है ये शिकारी प्रजातिया हैं जो अर्चिंडा परिवार से संबंदित है आपको बता दूं कि इस परिवार में मकडी, टीक और घून जैसे आठ पैर वाले किड़े शामिल है और जो चीज इस अर्चिंड को खास बनाती है, वो है इनकी पूँच, जो असल में एक टेलसर नामक, एक स्टिंगर है जिसमें बहुत ही खतरनाक जहर होता है, जो एक वैस्क व्यक्ति को मार सकता है ये दुनिया भर में कई जगों पर पाया जाते हैं, खास कर अंटार्टिका को छोड़कर ठंडे और ठंडे शेत्रों में इनके पास प्रजनन का एक अलग तरीका होता है, जो दूसरे अर्चिंड से बहुत ही अलग होता है बिच्चू का शरीर तीन भागों में बटा होता है, पहला सीर, दूसरा पेट और तिसरा पूँच है साथी इसके पास आखें, मूँ, पंजे और चलने के लिए आठ पैर होता है इनके पास एक मोटा कंकाल जैसा शरीर होता है, जो इने शिकारियों से बचाने में मदद करता है इसके पेट पर साथ खंड बने होता है, जिनें उपिस्तो सोमा कहा जाता है वहें इसकी पूछ में पांच खंड बने होते हैं और आकरी खंड में नुकीला डंक मौजोद होता है जिसमें खतरनाक जहर होता है अगर बात करें इसके आकार की तो एक वैसक बिच्छों की लंबाई लगबग 2 इंच तक होती है जबकि बड़ी प्रजातियां साथ इंच तक बढ़ सकती है और अगर बात करें इनकी प्रजातियों की तो इस दुनिया में इनकी लगबग 1700 से भी जादा प्रजातियां पाई जाती है लेकिन कि आपको पता है कि इन बिच्छों का जन्म कैसे होता है अगर नहीं तो इस वीडियो को पुरा जरूर देखना लेकिन आगर बढ़ने से पहले आपको बता दू कि इस से पहले मैंने बहुत से जानवरों के जीवन चकर की वीडियो बनाई हुई है जिस पर आप सभी का बहुत प्यार मिला और आज हम आपके लिए एक और जीवन चकर के साथ ये वीडियो लेकर आए है हमें उमीद है कि आप इस वीडियो को भी वैसा ही प्यार देंगे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो बिच्चू का जीवन चकर विभिन प्रजातियों के आधार पर अलग अलग होता है कुछ बिच्चू होते हैं जो अधिकांश यौन प्रजनन करते हैं और कुछ बिच्छो की प्रजातियां ऐसी होती है जो पार्थेनो जेनेसिस के माध्यम से प्रजनन करती है ये एक ऐसी प्रक्रिया है जहां ये बिच्छो बीना यौन प्रजनन के प्रजनन की प्रक्रिया संपन्न करते हैं जिसके बाद अनफर्टिलाइज अंडे पेट में विक्सित होते हैं और एक बार जब ये बिच्छू आखरी बार मोल्टिंग करता है तो ये वैस्क होने की प्रक्रिया तक पहुंच जाता है यानि ये प्रक्रिया जीवन भर प्रजनन के लिए चलती रहती है तो चलिए अब हम बिच्छू के यौन प्रजनन वाले जीवन चक्रपर नजर डालते हैं दोस्तो बिच्छू के मिलन की प्रक्रिया बहुती कथिन होती है क्यूंकि इस बिच्छो को मिलन के लिए अपने प्रजाति की मादा की जरूरत होती है और इस बात का पता लगाने के लिए ये अपने फॉर्मोन और कमपन का इस्तमाल करते हैं और जब एक बार इन्हें पता चल जाता है कि सामने वाला इन्ही की प्रजाती का है तो ये मिलन की प्रक्रिया में भाग लेते हैं आपको बता दूं कि इस प्रक्रिया को पुरा होने में लगबख एक घंटे से लेकर एक दिन तक का समय लग सकता है वो इसलिए कि इस प्रक्रिया के दोरान नर को मादा के जनन अंगो को खोजने में समय लगता है और ये समय जितना अधिक होगा मिलन की प्रक्रिया भी उतनी ही लंबी होगी इसलिए नरो पर इस प्रक्रिया का भार बहुत अधिक होता है क्योंकि अगर इस प्रक्रिया में बहुत अधिक समय लगता है तो मादा इस मिलन प्रक्रिया को बीच में ही छोड़ कर चली जाती है और अगर मिलन की प्रक्रिया सही तरीके से चल रही है तो प्रक्रिया पूरी होने के बाद नर को मादा से बहुत जल्दी दूर भागना होगा ऐसा इसलिए तूकि ये संभावना बनी रहती है कि मादा एक नर भक्षी में बदल जाए और नर को खा जाए हालकि ये आम तोर पर सिर्फ कुछ मामलों में ही देखने को मिलता है तो जैसे ही इनके मिलन की प्रक्रिया पूरी हो जाती है उसके कुछ दिनों बाद ही मादा गर्बा वस्था में पहुंच जाती है आपको जानकर हरानी होगी कि कुछ बिच्चों का गर्ब कार बहुत लंबा होता है और ये कुछ महिनों से लेकर एक वर्ष के बीच हो सकता है जो कि प्रजातियों के आधार पर अलग-अलग होता है तो जैसे ही मादा की गर्बा वस्था का समय पूरा हो जाता है उसके बाद ये बच्चे देने के लिए सुरक्षित इस्थान की तलाश करती है ताकि इसे बच्चे देने में कोई परिशानी ना हो और जैसे इसे कोई सुरक्षित इस्थान मिल जाता है उसके बाद ये गोंसला बनाना शुरू करती है जैसा कि आप देख सकते हैं कि किस तरह ये अपना घोंसला बना रही है और जैसे ही इसका घोंसला बनकर तयार हो जाता है उसके बाद ये बच्चे देना शुरू करती है जैसा कि आप देख सकते हैं कि किस तरह ये बच्चों को जन्म दे रही है आपको बता दू कि ये एक बार में 100 बच्चों को जन्म दे सकती है और जन्म के समय इन बच्चों का रंग सफेद होता है दोस्तो ये नजारा सच में बहुत ही अनोखा है जिसे आपने शायद ही पहले कभी देखा होगा तो जैसे ही ये अपने सारे बच्चों को जन्म दे देती है उसके बाद ये सारे बच्चे मादा की पीट पर सवार होने लगते है यानि ये बच्चे मादा की पीट पर चड़ जाते है क्योंकि इस समय ये अपना बचाव करने में सक्षम नहीं होते और इने भोजन और पानी की जरूरत होती है और ये अपनी मा की पीट पर सावार होकर ही ये सारी चीजे प्राप्त करते हैं और इस तरह ये लगबख 50 दिनों तक अपनी मा की पीट पर बने रहते हैं और रेंगते रहते हैं और इस दोरान ये मोल्टिंग की प्रक्रिया से भी गुजरते हैं जहां ये 8 से 10 बार अपनी त्वचा को बदलते रहते हैं और जब जब ये अपनी त्वचा को बदलते हैं तब तब ये आकार में बड़े होते चले जाते हैं और इस तरह ये वैस्क होने की अवस्था में पहुचने लगते हैं लेकिन दोस्तों ये तो कुछ भी नहीं है क्योंकि 50 दिनों के बीतने के बाद ये सारे बच्चे अपनी मा को छोड़कर जाने लगते हैं जिसके बाद भी ये समय समय पर मोल्टिंग की प्रक्रिया से गुदरते रहते हैं और इन्हें पूरी तरह से वैस्क होने में लगबग 4-5 सालों का समय लग जाता है अगर बात करें इनके शिकार की तो ये बिच्चु इस पर्ष और ध्वनी के माध्यम से अपने शिकार को महसूस करते हैं और इस तरह ये कई छोटे बड़े कीडों को खाकर अपना गुजारा कर लेते हैं और इस समय अंतराल के बीच ये धीरे धीरे पूरी तरह से वैस्क हो जाते हैं तो जैसे ही ये बिच्चु पूरी तरह से वैस्क हो जाते हैं उसके बाद ये मादा की तलाश में निकल पड़ते हैं आपको बता दूँ कि ये बिच्छू मादा की तलाश में मीलों की दूरी तै करते हैं और जैसे ही इन्हें अपनी प्रजाती की मादा मिल जाती है उसके बाद ये मिलन की प्रक्रिया में भाग लेते हैं और एक बार फिर ये जीवन चक्र शुरू हो जाता है और अगर बात करें इनके जीवनकाल की तो इस बिच्छू का जीवनकाल 6 से 10 वर्षों का होता है जो विभिन प्रजातियों के आधार पर कम या ज्यादा हो सकता है तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस तरह की वीडियो देखने के लिए स्क्रीन पर आ रही वीडियो या फिर डिस्क्रिप्शन में देगे लिंक को चेक कीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई